दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में Haryana Police Constable एग्जाम के लिए एक्सपेक्टेड पेपर देखेंगे और लगभग सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन होता है उसको भी ज़रूर दबा लें। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो गाइज़, आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, किस देश ने माउंट एवरेस्ट पर क्लीन अप ड्राइव की शुरुआत की है? ऑप्शन ए नेपाल। भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्राएं चलाने वाले जो शासक थे उनका नाम क्या है? तो ऑप्शन सी यूनानी हिंद यवन। संसद में संसद भारत में संसद किन से मिलकर निर्मित होती है? कोर्ट के माध्यम से बताना है। तो ऑप्शन ए पहला देखिए राष्ट्रपति, दूसरा हो जाएगा राज्यसभा और तीसरा हो जाएगा लोकसभा। अगला है बीस हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज की आवृत्ति वाली ध्वनि तरंगों को कहते हैं। ऑप्शन बी श्रव्य ध्वनियाँ कहते हैं। अगला है माओरी जनजाति कहाँ पाई जाती है? तो ये पाई जाती है ऑप्शन बी न्यूजीलैंड में। द्विआधारी संख्याएं होती हैं तो कौन कौन सी होती हैं? ऑप्शन बी जीरो और एक होती हैं द्विआधारी संख्याएं। भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की? तो ऑप्शन सी गोपाल कृष्ण गोखले ने। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 का संबंध है तो ऑप्शन सी धर्म की स्वतंत्रता से। तालाब वास्तविक गहराई से कम गहरा दिखाई देता है, इसका कारण क्या होता है? ऑप्शन बी अपवर्तन होता है इसका कारण। त्रिपुरा तथा बांग्लादेश की सीमा को कौन सी उपमा प्रदान की गई है? तो ऑप्शन सी शून्य रेखा। कौन सी उपमा दी गई है? शून्य रेखा, ऑप्शन सी। अगला है नॉन स्टिक बर्तनों में कौन सा लेप जो है वो चढ़ा होता है? तो ऑप्शन ए टेफलॉन। भारत में जीएसटी कर प्रणाली कब लागू की गई? तो ऑप्शन ए एक जुलाई 2017, एक जुलाई 2017 को। भारत का नेपोलियन किसे कहा गया है? तो ऑप्शन बी समुद्रगुप्त को कहा गया है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का मुख्यालय जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो ऑप्शन बी हो जाएगा बंगलुरु। अगला है मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी को कहाँ स्थानांतरित किया था? तो ऑप्शन सी दिल्ली से देवगिरी। वर्तमान में राष्ट्रीय आय की गणना का आधार वर्ष क्या है? तो ऑप्शन सी 2011 से 2012।
निम्नलिखित में से कौन अनिम्नीकृत प्रदूषक नहीं है? तो ऑप्शन बी कागज। निम्नलिखित में से उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम में कौन सा है? तो ऑप्शन ए देखिए थाल घाट आएगा, उसके बाद भोर घाट, उसके बाद पाल घाट। निम्नलिखित में से कौन सा रोग प्रोटोजोआ जनित रोग नहीं है? तो ऑप्शन सी पोलियो, लेकिन मलेरिया, पेचिस और अमीबियासिस ये सभी हैं। सीमांत गांधी किसे कहा जाता है? तो सीमांत गांधी जो कहते हैं ऑप्शन सी खान अब्दुल गफ्फार खान को कहते हैं। समाज सेवा के लिए मैग्सेसे पुरस्कार किसके द्वारा प्रारंभ किया गया? तो ऑप्शन बी फिलीपींस की सरकार के द्वारा। अगला हितोपदेश नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो हितोपदेश नामक पुस्तक के लेखक हैं option B Narayan Pandit. Reuters news agency है तो ऑप्शन बी ब्रिटेन की। अगला है कबड्डी की टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो ऑप्शन सी सात। डायमंड एक अपर रूप है तो किसका अपर रूप होता है? तो ऑप्शन बी कार्बन का अपर रूप होता है डायमंड। अगला है ऊर्जा की आवश्यकता के लिए केवल ग्लूकोज का उपयोग होता है तो यकृत के द्वारा। बुद्ध का जन्म कब हुआ था? तो बुद्ध का जन्म हुआ था पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में। निम्नलिखित में से कौन सा एक संचारी रोग नहीं है? तो ऑप्शन सी हिस्टीरिया। बाकी के जैसे कि चेचक, खसरा, इन्फ्लुएंजा, ये सभी क्या है? संचारी रोग। अगला है सुपरनोवा एक क्या है? ऑप्शन डी मरणासन्न तारा है। निम्नलिखित में से कौन सा तारा पृथ्वी के सबसे निकट है? तो ऑप्शन बी सूर्य, या कह सकते हैं सन। विश्व की सबसे बड़ी जहाजी नहर है तो ऑप्शन ए मिस्र में सुएज नहर। डायनामाइट का आविष्कार करने वाले स्वीडिश वैज्ञानिक का नाम क्या था? तो option A Alfred Bernhard Nobel. निम्न में से किस राज्य की चीन के साथ उभय सीमा नहीं लगी है? तो ये हो जाएगा उत्तर प्रदेश। निम्नलिखित में से कौन सी नदी बंगाल के शोक की नदी से जानी जाती है? तो ऑप्शन बी दामोदर। खरीफ फसलें किस महीने में बोई जाती हैं?
तो ऑप्शन बी, जून महीने में खरीफ की फ़सलें बोई जाती हैं। इनमें से भारत का सर्वाधिक शहरी जनसंख्या वाला राज्य जो है वो कौन सा है? तो ऑप्शन बी, महाराष्ट्र। अगला है, मूल संविधान में मूल अधिकारों को सात भागों में वर्गीकृत किया गया था, परंतु वर्तमान में केवल क्या था। इनमें से भारत का सर्वाधिक शहरी जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? तो ऑप्शन बी, महाराष्ट्र। मूल संविधान में मूल अधिकारों को सात भागों में वर्गीकृत किया गया था, परंतु वर्तमान में केवल ये वाला क्वेश्चन बताने तो तो ये हो जाएगा छः हैं। अमजद अली खां संबंधित हैं, तो अमजद अली खां किससे संबंधित हैं? ऑप्शन सी, सरोद से। ध्यानचंद ट्रॉफी का संबंध है, तो ध्यानचंद ट्रॉफी का संबंध किससे है? तो ऑप्शन बी, हॉकी से। अगला है, बुली शब्द का संबंध है, तो बुली शब्द का संबंध किससे है? ऑप्शन सी, हॉकी से। हॉकी। भारत का राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसको भेजता है? तो ऑप्शन ए, भारत के उपराष्ट्रपति को। धोखाधड़ी के उद्देश्य से ईमेल आदि के माध्यम से किसी व्यक्ति के बैंक खाते आदि जैसी व्यक्तिगत सूचना पूछना क्या कहलाता है? तो ऑप्शन बी, फिशिंग कहलाता है। मयूर सिंहासन किसने बनवाया था? तो ऑप्शन डी, शाहजहां ने बनवाया था मयूर सिंहासन। अब करेंगे रीजनिंग के क्वेश्चन, जिसमें निर्देश है पैंतालीस से सैंतालीस क्वेश्चन के लिए, सॉरी छियालीस से सैंतालीस क्वेश्चन के लिए कि निम्नलिखित श्रृंखला में उस लुप्त पद जो में जिसमें क्वेश्चन मार्क लगा है का चयन करें जो अनुक्रम को पूरा करे। जैसे कि आपका पहला क्वेश्चन है रीजनिंग में, यहाँ पर बताना है कि कौन से तीन अल्फ़ाबेट आएंगे, तो देख लेते हैं। देखिए पहला में देखिए पहले पहले सभी के अल्फ़ाबेट उठा लेते हैं, तो हमें पहले एक्स से बी बनाना है। देखिए एक्स का जो अल्फ़ाबेट कोड होता है वो होता है ट्वेंटी फोर और वी का क्या होता है, ये होता है ट्वेंटी टू। देखिए कितना घटा, माइनस का दो घटा। अब आगे देखिए बी से हमें एस बनाना है, तो बी का हमें पता है कि बाईस होता है, एस का कितना होता है उन्नीस, तो कितना घटा, माइनस का तीन घटा। अब देखिए एस से हमें ओ बनाना है, तो देखिए एस का होता है उन्नीस, ओ का होता है पंद्रह, तो अब कितना घटा, माइनस का चार। एक चीज़ पता चल गई, पहले माइनस दो घटा, उसके बाद माइनस तीन घटा, उसके बाद माइनस चार, तो आगे क्या घटेगा, पहला अल्फ़ाबेट बनाने के लिए माइनस का पाँच घटेगा, और इस माइनस पाँच को पंद्रह से घटाएंगे तो आपको दस मिलेगा। दस किसका होता है, जे का। तो आपका पहला अल्फ़ाबेट मिल गया जे। तो जे देखिए किस में किस में, लगभग पहले, दूसरे और तीसरे में है, और डी में नहीं, तो आपका डी वाला नहीं होगा। तो पहला आपका अल्फ़ाबेट मिल गया जे। अब दूसरा अल्फ़ाबेट देखते हैं क्या है।
अब हम लोग बनाएंगे डब्लू से टी। डब्लू का होता है ट्वेंटी थ्री और टी का होता है ट्वेंटी, तो कितना घटा? माइनस का तीन। अब देखिए टी से हमें पी बनाना है, टी का होता है ट्वेंटी और पी का होता है सोलह, तो कितना घटा? माइनस का चार घटा। इसी प्रकार पी से हमें के बनाना है, तो के का होता है इलेवन और पी का होता है सोलह, तो कितना घटा? माइनस का पाँच। अब देखिए यहाँ पर पहले तीन घटा, फिर चार घटा, फिर पाँच घटा, तो आगे क्या घटेगा? माइनस का छः घटेगा। और इस छः को हम लोग ग्यारह से घटाएंगे तो कितना आपका बचेगा? आपका बचेगा पाँच। ओके गाइस, पाँच किसका होता है? तो ये होता है आपका ई का। तो दूसरा अल्फ़ाबेट आपका मिल गया ई। तो दो अल्फ़ाबेट आप कौन कौन से मिल गए? जे और ई। तो जे और ई दो अल्फ़ाबेट देखिए किसमें किसमें, डी में तो नहीं था ये कट, सी में देखिए जे डी है तो ये भी कट हो जाएगा, ये नहीं होगा। बी में देखिए ये भी कट, इसमें जे डी है, लेकिन पहले में दो अल्फ़ाबेट आपके कौन से हैं जो मैंने निकाले हैं, जे ई। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? पहला वाला। अगर तीन ऑप्शन कट जाते हैं तो एक ऑप्शन बचता है, तो वही आपका आंसर हो जाता है, आगे करने की कोई ज़रूरत नहीं, आपका पहला आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर बताना है कि कौन सा नंबर आएगा, तो देख लेते हैं। तो हम लोग सबसे पहले पैंतालीस से छियालीस बनाते हैं। तो देखिए सबसे पहले पैंतालीस से छियालीस बनाने में एक का गुणा कर देंगे और प्लस एक जोड़ देंगे तो हमारा छियालीस बन जाएगा। अब छियालीस से सत्तर बनाना है तो कैसे करेंगे? तो सबसे पहले हम लोग छियालीस में तीन बटे दो का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा? तो ये हो जाएगा, दो से काटेंगे तो तेईस हो जाएगा, तेईस या उनहत्तर ये हो जाएगा और उनहत्तर में एक ऐड कर देंगे तो आपका सत्तर हो जाएगा। मतलब तीन बटे दो का मल्टीप्लाई और एक जोड़ देंगे। छियालीस से सैंतालीस बनाने में तीन बटे दो का मल्टीप्लाई, थोड़ा सा छोटा करते हैं, तीन बटे दो का मल्टीप्लाई और एक जोड़ देंगे। इसी प्रकार सत्तर से एक सौ इकतालीस बनाना है तो सत्तर से एक सौ इकतालीस बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा? तो हम लोग दो का मल्टीप्लाई करेंगे, दो का मल्टीप्लाई किया सत्तर में और एक एक ऐड कर दिया, एक सभी में ऐड, एक ऐड करना है। अब देखिए जो नेक्स्ट है क्वेश्चन मार्क, इसमें क्या करना पड़ेगा? तो इसमें देखिए एक सौ इकतालीस में हम लोग पाँच बटे दो का मल्टीप्लाई, पाँच बटे दो का मल्टीप्लाई और एक ऐड कर देंगे तो आपको क्या मिल जाएगा? आपको मिलेगा त्रे तीन सौ तिरपन पॉइंट फाइव। तो आपका कौन सा हो जाएगा? Option B is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। गाइस आपका अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों को सार्थक क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो कौन सा क्रम आपका सही होगा? तो ऑप्शन डी। पहले देखिए सेंटीमीटर आता है, सेंटीमीटर सबसे छोटी इकाई होती है, उसके बाद डेसीमीटर, उसके बाद कौन सा होगा? मीटर, और उसके बाद दूसरा वाला किलोमीटर।
अगला है, यदि किसी सांकेतिक भाषा में बास्केट को ये लिखा जाता है तो पिलो को किस प्रकार लिखा जाएगा? तो बास्केट को लिखने के लिए हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा इसको छोटा करते हैं जिससे कि क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएँ। ओके गाइस, देखिए गाइस बास्केट में आपके अल्फ़ाबेट कितने हैं लिख लेते हैं। तो आपके लिख देते हैं B A S K E T. तो इससे आपका क्या बना, तो इससे आपका बना T E K S A B. तो कैसे करेंगे, देखिए आपको देखिए पहला वाला जो अल्फ़ाबेट है वो लास्ट में आपका चला गया और जो लास्ट वाला बास्केट में था अल्फ़ाबेट वो पहले आ गया। ये दो चीज़ें आपकी कॉमन हो गई। इसी प्रकार हम लोग पिलो में करेंगे तो आपका पहला वाला जो अल्फ़ाबेट होगा वो लास्ट में चला जाएगा पी, और डब्लू वाला जो पिलो का डब्लू है वो पहले आ जाएगा। तो देखिए पहला आप ऑप्शन चेक कर सकते हैं, डब्लू पहला अल्फ़ाबेट देखिए किसमें किसमें है, पहले में है नहीं है, दूसरे में है है, लेकिन लास्ट वाला अल्फ़ाबेट आपका क्या होना चाहिए पी। तो इसमें देखिए डब्लू तो है लेकिन लास्ट में आपका एल है, तो ये भी कट। अब देखिए डी वाला ऑप्शन पहले में एल है तो ये भी कट, लेकिन सी में आपका पहला डब्लू है लास्ट में पी है, तो ये वाला आपका आंसर हो जाएगा। अब आगे करने की कोई ज़रूरत नहीं, तो आपका option C is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा उत्तर कार, बस तथा वाहन के बीच सही संबंध को दर्शाता है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी वाला, क्योंकि देखिए वाहन जो होते हैं, ये आपका वाहन जो हो जाएगा ये बड़ा वाला हो जाएगा, और वाहन के अंदर आपके कौन कौन से आ जाएंगे, कार, बस, क्योंकि कार और बस जो होते हैं वो क्या होते हैं, वाहन ही होते हैं, तो इसको ऐसे लिख देंगे, पहले बड़ा गोला फिर छोटा छोटा अंदर, तो option B is right answer. अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है कि प्रातःकाल आशीष सूर्य की ओर मुंह करके दो किलोमीटर चला और रुक गया। ये देख लेते हैं क्वेश्चन। तो गाइस देखिए क्वेश्चन है आपका, मैंने पढ़ दिया थोड़ा सा कि प्रातःकाल आशीष सूर्य की ओर मुंह करके दो किलोमीटर चला और रुक गया। तो सूर्य देखिए सबसे पहले तो सूर्य आपका कहाँ निकलता है, पूरब की ओर, तो आपका आशीष जो है वो पूरब की ओर जा रहा है, कितने किलोमीटर चला, दो किलोमीटर। अब आगे कहता है वहाँ से फिर चार किलोमीटर अपनी दाईं ओर चला, तो दायां कौन सा होगा आपके हिसाब से, तो नीचे की तरफ, तो दायां कितना गया, चार किलोमीटर। आगे कहता है फिर वहाँ से फिर सूर्य की ओर मुंह करके एक किलोमीटर चला, तो ये दक्षिण की ओर जा रहा है। पूरब सूर्य की, सूर्य कहाँ निकलता है, पूरब की ओर, तो अब पूरब की ओर कितना चला, एक किलोमीटर ऐसे चला। अब आगे देखिए अंत में वह दाईं ओर चला, अंत में वह अपने दाईं ओर चला, दाईं ओर कहाँ चलेगा, नीचे की ओर। अब आशीष किस दिशा में चल रहा है, तो दिशा आपकी नीचे की कौन सी होती है, दक्षिण, तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए, दक्षिण दिशा की ओर। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
क्वेश्चन है, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। क्वेश्चन कहता है, दिए गए कथनों के संबंध में कौन सा निष्कर्ष सही है? ये श्लोक का क्वेश्चन है, देख लेते हैं। कहता है कि सभी कौए काले होते हैं, तो आल कौए, आल कौए क्या हो जाएंगे? काले हो जाएंगे। काले कौए क्या हो जाएंगे? काले। आगे कहता है कुछ काली वस्तुएं सुंदर होती हैं, तो काले का कुछ हिस्सा आपका किस में चला जाएगा? सुंदर में। ओके गाइस, अब आगे कहता है निष्कर्ष में कुछ कौए सुंदर होते हैं, तो गाइस देखिए सभी कौए जो हैं काले होते हैं, लेकिन ये तो आपको पता है कौए जो पूर काले का जो पूरा हिस्सा है वो कौए में समाया हुआ, क्योंकि सारे कौए काले होते हैं। ओके, ऐसा तो नहीं है कि सारे काले कौए हो जाएंगे, ये तो नहीं होगा कि सारे कौए काले होते हैं लेकिन सारे काले कौए नहीं होंगे। ओके गाइस, तो आपका निष्कर्ष में क्या कहता है कि कुछ कौए सुंदर होते हैं, तो ऐसा नहीं हो सकता, सुंदर कौए नहीं हो सकते, तो पहला गलत। हो सकते हैं, मतलब अगर निष्कर्ष में आ जाए हो सकते हैं, लेकिन इसमें ये कह रहा है कि कुछ कौए सुंदर होते हैं, तो ये कट। दूसरा देखिए, कुछ सुंदर वस्तुएं काली होती हैं, तो कुछ सुंदर वस्तुएं देखिए सुंदर काले का हिस्सा कुछ सुंदर में जा रहा है, तो दूसरा सही हो जाएगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, केवल निष्कर्ष दूसरा निकलता है, मतलब दूसरा सेटिस्फाइड करता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी योजना राज्य में जनसंख्या को नियंत्रित करने, लड़के व लड़कियों में भेदभाव समाप्त करने तथा घटते लिंगानुपात को संतुलित करने के उद्देश्य से आरंभ की गई है? तो ऑप्शन सी, देवी रूपक योजना। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, राज्य सरकार द्वारा ब्लड बैंकों में किसकी जांच अनिवार्य कर दी गई है? तो ऑप्शन सी, हेपेटाइटिस सी। प्रसिद्ध चीनी यात्री ह्वेनसांग ने अपनी पुस्तक में हरियाणा के किस नगर के वैभव और समृद्धि का वर्णन किया है? तो ऑप्शन ए, थानेश्वर। छोटे बच्चों के मुंडन हेतु प्रसिद्ध मेला है, तो ऑप्शन बी, श्याम जी का मेला। बिछुए नामक आभूषण स्त्रियां किस अंग में पहनती हैं? तो ऑप्शन बी, पैर के पंजे में। इब्राहिम खान का मकबरा कहाँ पर अवस्थित है? तो ऑप्शन डी, नारनौल। गुरुद्वारा नीम साहिब कहाँ पर स्थित है? तो ऑप्शन डी, कैथल में। परिवार में बुजुर्ग की मृत्यु के समय किया जाने वाला नृत्य है, तो खेड़ा नृत्य। अगला है नल दमयंती और राजा भोज किसके स्वांग हैं? तो ऑप्शन डी, दीपचंद्र। रेशम उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो ऑप्शन बी, द्वितीय स्थान। लौंग प्राप्त होती है, तो ऑप्शन डी, पुष्पकली से लौंग प्राप्त होती है।
अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में केले का अधिकतम उत्पादन होता है? तो ऑप्शन ए तमिलनाडु। निम्नलिखित देशों में से कौन सा एकमात्र देश चुकंदर से चीनी तैयार करता है? तो यूक्रेन। विश्व के दुग्ध उत्पादक देशों में भारत का कौन सा स्थान है? तो प्रथम स्थान। मछली पालन का योगदान देश के कृषि जीडीपी में कितना प्रतिशत है? तो 5.08 परसेंट। हेल्प मेन्यू किस बटन पर उपलब्ध होता है? तो स्टार्ट स्टार्ट। माउस के कर्सर की गति को घटाने एवं बढ़ाने के लिए किस ऑप्शन का प्रयोग किया जाता है? तो option C, control panel. Data logic के इनपुट आउटपुट नियंत्रक का एक पहलू क्या कहलाता है? तो ऑप्शन सी, बफरिंग कहलाता है। हार्ड प्रतियां इसमें इससे प्राप्त की जा सकती हैं। तो ऑप्शन सी, प्रिंटर से। अगला है खालिस्तान वह डिवाइस है जो दो या दो से अधिक नेटवर्कों को जोड़ती है। तो गेटवे गेटवे। अगला है एचआर में एचआर किसके लिए है? ये जो चिन्ह है इसमें एचआर किसके लिए है? तो ऑप्शन सी हॉरिजॉन्टल रूल। अगला है ओआरजी का संबंध किस क्षेत्र से है? तो ऑप्शन डी संगठन। बेतार नेटवर्किंग स्थापित करने के लिए किस प्रौद्योगिकी का प्रयोग किया जाता है? तो option D Bluetooth. NOR gate किसके द्वारा क्रियान्वित किया जा सकता है? तो एकल ट्रांजिस्टर के द्वारा। कंप्यूटर को बंद करने के लिए किस कमांड का प्रयोग नहीं किया जाता है? तो ऑप्शन डी हो जाएगा हाइबरनेट। चैन की बंसी बजाना का क्या अर्थ है? चैन की बंसी बजाना का अर्थ क्या होता है? ऑप्शन बी मौज करना। अगला है या अनुरागी चित्त की गति समझे नहीं कोय, ज्यों ज्यों बूढ़े श्याम रंग त्यों त्यों उज्जवल होए। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? तो ऑप्शन ए विरोधाभास। अगला है श्री गुरु चरण सरोज रज निजमन मुकुरु सुधारी, बरनउँ रघुबर बिमल जसु जोधायक फल चारी। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा छंद हो जाएगा? तो ऑप्शन सी हो जाएगा दोहा छंद। अगला है इंग्लिश के क्वेश्चन अट्ठानवे से निन्यानवे के लिए, choose the most appropriate alternative to fill in the blanks. जैसे कि through he is through he is bigged, यहाँ पर क्या आएगा? आगे she likes him.
तो यहाँ पर आपका भरा जाएगा yet. She will reach here Khalistan four P M, तो यहाँ पर आपका क्या आएगा? ऑप्शन सी एट, एट का यूज़ होगा। अगला है to bite the dust, choose the most appropriate idioms. तो option A to be defeated in a battle. तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।